Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम हैवी साइज़ paint ki cutting करेंगे। तो ये देखिए, ये ड्रेस मटेरियल के अंदर जो कपड़ा आता है सलवार के लिए, पैंट के लिए, ये वो कपड़ा है। तो ये करीब ढाई मीटर कपड़ा है। ऐसे नहीं है कि हमको पैंट सिलना है इसलिए ये ढाई मीटर कपड़ा है। ड्रेस मटेरियल के अंदर जो भी कपड़ा आया है तो हम उसमें पैंट सिलने वाले हैं। तो ये देखिए, ये हमारे पैंट के जो ट्राउज़र हम सिलेंगे उसके माप है। तो उसके मेजरमेंट जो है वो है फोर्टी इंच की हमारी लेंथ है, फोर्टी सिक्स हिप साइज़ है और जो मोहरी बनेगी हमारी वो फोर्टी इंच की है। तो ये देखिए, सबसे पहले तो हमने स्केल लगाकर एक स्ट्रेट मार्क कर लिया कि यहाँ से नीचे ही हम कपड़े के ऊपर माप रखेंगे। तो सबसे पहले हमने एक इलास्टिक के लिए डेढ़ इंच की मार्किंग कर ली है और उस डेढ़ इंच की मार्किंग से नीचे हमने फोर्टी इंच लगा लिया कि हमारी पैंट की जो लेंथ है वो फोर्टी इंच की है। और उसके नीचे हम इसी तरह स्केल की जितनी चौड़ाई है उतनी हमको मोरी को फोल्ड करने के लिए कपड़ा चाहिए, इसलिए हमने ऊपर इलास्टिक के लिए और नीचे मोरी फोल्ड करने के लिए इतना कपड़ा हमने एक्स्ट्रा रखा है। और बाकी बीच में हमारी जो लेंथ है वो तैयार लेंथ हमको सलवार की पैंट की जो लेंथ है वो फोर्टी इंच की चाहिए, तो ये हमारा फोर्टी इंच बीच में है। और ऊपर फोर्टी, ऊपर इलास्टिक के लिए डेढ़ इंच रखा है और नीचे फोल्डिंग के लिए, मोरी फोल्डिंग के लिए हमने डेढ़ इंच रखा है और बीच में हमारी पैंट की लेंथ है। और यहाँ पर देखेंगे हम लेंथ हो गई। अब हिप साइज़ हमारी फोर्टी सिक्स है तो उसमें हम चार इंच प्लस कर लेंगे लूजिंग के लिए, तो फिफ्टी इंच होता है तो उसका चौथा पार्ट कर लेंगे तो साढ़े बारह इंच निकल आता है। तो साढ़े बारह में हम एक इंच प्लस करेंगे तो साढ़े तेरह इंच पे हमने ये एक मार्किंग लगा लिया। और यहाँ पर हम एक इंच प्लस करते हुए साढ़े चौदह इंच पे एक मार्किंग सीधा निशान लगा रहे हैं और उसी निशान को हम यहाँ से आड़े में भी एक साइज़ के अकॉर्डिंग हम एक मार्किंग लगा लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हम जहाँ से हमने सीधी मार्किंग लगाए वहाँ से दो इंच बाहर में निकालते हुए हल्का सा गोलाई में हम शेप दे देंगे। तो ये देखिए इस तरह से। और ये हमने जो साढ़े तेरह इंच लिया है उसको हम सेंटर बनाते हुए उसका सेंटर बना लेंगे, पौने सात इंच आएगा। तो फिर नीचे भी हम पौने सात इंच पे एक मार्किंग लगाते हुए इस तरह से हम इन दोनों निशानों को एक स्केल की मदद से स्ट्रेट खींच लेंगे, स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे।
और यहाँ पर हमको मोहरी जो है वो तैयार चौदह इंच की चाहिए, तो उसका आधा कर लेंगे, साढ़े सात होता है तो लाइन के इस साइड में साढ़े तीन इंच और इस साइड में साढ़े तीन इंच प्लस आधा इंच मार्जिन के साथ, तो चार इंच इस साइड, चार इंच इस साइड, इस तरह से रखते हुए हम हिप की जो लाइनिंग है वहाँ से इस तरह से शेप देंगे कि हमारी पैंट का जो शेप है वो निकल कर आए। ये देखिए, ये फ्रंट पार्ट है, ये सिर्फ हमने दो फोल्ड में ही फ्रंट पार्ट कट किया है। जो हमारा लेंथ है, कपड़े की जो लेंथ है उसको हमने हम अर्ज के अंदर फोल्ड किया है, अर्ज के अंदर फोल्ड किया है। ये सिर्फ अभी हमारे फ्रंट पार्ट कट हो रहे हैं। इसके अंदर हम कुछ कस्टमाइजेशन करके हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, ये फ्रंट पार्ट है, ये हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई। अब हम इसी को बेस रखते हुए बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, ये नीचे का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसमें हम लेंथ देख लेंगे। हमारा कपड़ा ढाई मीटर के करीब है, तो इसलिए इसमें आराम से हमारे पैंट की लेंथ आ जाएगी, नहीं तो हम ऊपर में जॉइंट लगा सकते थे। ये देखिए, इस कपड़े को भी हमने अर्ज में इस तरह से फोल्ड करके रखा है। खुले मुंह अपनी साइड है और बंद बाजू सामने की बाजू है। और इस फोल्ड किए हुए कपड़े के ऊपर हमारा जो पैंट का फ्रंट पार्ट है जो हमने कट किया है उसको हम इस तरह से बहुत ही फिनिशिंग के साथ बिछा लेंगे। ये देखिए, जहाँ पर हमारा क्रॉच एरिया है, जहाँ पर कर्व शेप लिया है हमने आसन की जगह पे, वहाँ से हमको कस्टमाइजेशन करना है। दो दो इंच हम यहाँ से बढ़ाएंगे। ये देखिए, पूरी जो लेंथ है, लेकिन कहाँ पर आसन की जगह पर हमको दो दो इंच बढ़ाना है। ये देखिए, और यहाँ पर भी हमको इसी तरह शेप देना है। जिस तरह से फ्रंट में शेप है उसी तरह से बैक में भी शेप आएगा। बस इतना है कि इसमें दो दो इंच एक्स्ट्रा रहेगा। और ऊपर में जिस बाजू से आसन है वहाँ पर हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे और आगे की जो साइड है वहाँ पर हम जो जो हमारी किनारी है, जहाँ से हमने दूसरी किनारी कट किए हैं, जहाँ से हम ये कट कर रहे हैं, वहाँ से हमको बिल्कुल भी बढ़ाना नहीं है। लेकिन जो हमारा आसन की जगह है, आसन का सेंटर है, वहाँ पर हम डेढ़ इंच बढ़ा लेंगे ऊपर में। तो ये देखिए, यहाँ पर फ्रंट और बैक में ये डिफरेंस है कि आसन में लेंथ में भी दो डेढ़ इंच बढ़ा हुआ है और साइड में भी दो दो इंच बढ़ा हुआ है। और इस तरह से इसको हम आगे सरकाते हुए paint ki cutting कर लेंगे। इससे हमारी पैंट की सिलाई में कम ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं होंगी। Thanks for watching. Bye.